नमस्कार विद्यार्थि मित्रो आजे आपने दुरण दसमा अभ्यास एक पुन्द्रा वर्तन अने क्रियापद परीचे एना विशे वाद करीशू मित्रो तमे दुरण नौमा जुदा जुदा क्रियापदो विशे बन्या छो एमा वर्तमान काल, यस्तन बुद्काल, सामान्य बविश काल आब जुदा जे कालना रुपो छे एक रियापदो छे तो एक रियापदो तमे बन्या गया छो पन फरी आपने ए त्रणे काल छे एना क्रियापदो नी बात करिया यहां, जे तमारे द्यांती साबड़वानू छे साथे साथे तमारा चोपडाम लखवानू पन छे अने जे वाक्यों छे बराबर समझवाना छे क्रियापद छे, एक क्रियापद नी साथे साथे किटलाग पदो यहनी साथे आवे छे यहां किटलाग वाक्यों आपेला छे अन्सह क्रिडकानी क्रिडती, तो क्रिडती अन्स रमकडा रमे छे क्रिडती रमे छे, क्रिडती एक क्रियापद छे नित्या प्रातकाले विद्यालयं गच्छती नित्या सवारे विद्यालय जाई छे दिव्या ह अस्ते चशकं आदाय जलम पीबती दिव्या ह एटले के दिव्या आथमा प्यालो लईने पाणी पीए छे मितरों आचे क्रिया पदो जे एक रिखांकी तक पदो छे एक क्रिया पद केवामा आवे एक क्रिया दर्शावे छे एटला माटे एक क्रिया पद छे यहनी साथे साथे जे पदो जोडाएला छे ए बदा कारक पदो केवामा आवे छे कारक इटले के जे क्रियाने दर्शावे छे तो यहां क्रिडती तो रमे छे कौन रमे छे अंसह तो अंस छे आ क्रिया पदनू करता पद थयू जेने आपन करता तरेक ओड़किये छे करता ए प्रत्मा विभक्ती छे तो आ करता पद छे क्रिड कानी ए कर्म पद छे रमकडे रमे छे अत्वा रमकडा रमे छे तो यहां करता पद छे कर्म पद छे अने आ क्रिया पद छे तो आ क्रियापद छे एनी साथे करता जोडायलों छे करता एक वचण छे एटला माटे क्रिडती सब्द छे एपण एक वचण नमा मुक्वामा आवेलु छे इविज रिते नित्या प्रातकाले विद्यालयम गच्छती नित्या सवारे विद्यालय जाये छे तो गच्छती क्रियापद छे यहने साथे साथे यहना कारक पदो जुडवामा आवेला छे कारक पदो जुईए तो यहां नित्या एक करता पद छे प्रातकाले एक सप्तमी अधिकरण यहले के समय दर्शावे छे तो यह अधिकरण सप्तमी छे यहले के सप्तमी नूपद छे अधिकरण छे कारक यहनू अधिकरण छे अने विद्यालयम एक कर्म छे तो आरिते येना क्रिया पदनी साथे येना कारक पदो जोडायला छे जेना आपने विभक्ती तरीके ओलख हिये छे दिव्यह हस्ते चशकम आदाय जलम पिबती एईया पन दिव्यह करता पद छे अश्ते अधिकरण पद छे चशकम एक कर्म छे आदाय एक अन्य पद छे गवण पद छे औन जलम छे एपन कर्म पद छे तो आरेते बद्धा जे क्रिया पदो नी साथे याना जे कारक हो छे ए संकड़ायला होय छे जे तमी दोराण नौमा शिखी गाया छो याने विबक्ती ये उन नाम आपपामाविलू छे जे सबंदोने सांकड़े छे क्रिया पदोने साथे जुदा जुदा पदो छे ए पदो जे सबंद थी संकड़ाय छे याने आपने विबक्ती ये तरेके आपने उन नाम आप्यों छे तो ए साकलवानी प्रक क्रिया छे ए विबक्ती करे छे तो हाँ बदा पदो छे आ क्रिया पदो छे ए जुदी जुदी र अन्य पुरूश एक वचन छे, अन्य पुरूश एक वचन छे, पीबती अन्य पुरूश एक वचन छे, अनो काल छे वर्तमान काल, तो आ वर्तमान काल ना क्रियापदो अन्य आपवाम आविला छे, अन्य क्रियापदो अन्य आपवाम आविला छे, ए पन आपने जुईए, त सह वेदम पठती सह वेदम पठती ते वेद वाचे छे पठती एटले वाचे छे आ वर्तमानकाड परस्मई पद अन्य पुरुशेक वचन रूप छे सह छे ए सर्वनाम छे सह सर्वनाम छे इविद्रिते त्वम वेदम पठसी तु वेद वाचे छे तो पठसी एपन वर्तमानकाल वर्तमानकाल मध्यम पुरुष एक वच्चन रूप छे अहम वेदम पठामी हुँ वेद वाचू छूत तो पठामी छे ए वर्तमान काल छे परस्मेपद अन्य पुरुष उत्तम पुरुष एक वच्चन नुरूप छे तो मित्रो अहियां आपदो पुन्दा वर्तमाटा पमाविला छे जी तमी अगव बनी गया छो एन्य याद करवाना छे तो वर्तमान काल छे प्रत्ययो छे अहियां किटला क्रियापदो आपिला छे एक क्रियापदो ने जुईने तमारे वर्तमान काल छे प्रत्ययो छे परस् अन्ती तो यहां फक्त अन्य पुरुष एक वच्छन छे, अमध्यम पुरुष एक वच्छन छे, उत्तम पुरुष एक वच्छन छे, आवा रुपो आपेला छे, क्रिया पदो छे, तो तमारे बिजार रुपो पन्त यहार करवाना छे, यहना पछी, तो आथ है वर्त्मान का परत्मान कालना होई परस्मी पदना होई के आत्मने पदना होई पन जो तमी प्रत्यों तैयार करता रेशो अथ्वा प्रत्यों तमने ख्याल होई तो ए वाक्यने आपना बराबर समझी शक्किये छी एला पची छे यस्तन भुदकाल छे सह वेदम अपठत तेने वेदने वाचो हतो अपठत यस्तन भुदकाल अन्य पुरूष एकवच्चनुरूप छे त्वम वेदम अपठत तू वेदने वाचो हतो तौम वेदम अपठत तू वेदने वाचो हतो अन्य अहम वेदम अपठत मे वेदने वाचो हतो तो यस्तन भुद्काल छे, जी भुद्काल दर्सावे छे, जी क्रिया अगाउ थाई गईली छे, यहने दर्सावा माटे, आ यस्तन भुद्काल ना क्रिया पदो नो उप्योग करवामा आवे छा मित्रो, तो यह यस्तन भुद्काल ना क्रिया पदो छे, यहना प्रत्यव पन तमी भणी गया छो जे हुआ या बुलू छू ये तमारे बराबर याद राखवाना छे फरी एक वकत जोई लेवाना छे आतो बदा छे अन्य पुरुशेक वच्चन नुरूप छे अहिए मध्यम पुरूचे ये अन्य उत्तम पुरुशेक वकत नूरूप छे इना पृत्तिवआ प्रमाना छे य्श्थन बुद्कार परस्मे पद अंवम शंतम तो ताम अन इना पृत्तिवचे जे तमारे बराबर फरी याद करवाना छे इना पजारी मित्रोचे अन्या सामान्य भविश्कार ना क्रिया पदु दर्शाव में आवेला छे तो अन्या सह वेदम पठिश्यती ते वेद वाच से भविश्कार दर्शावे छे प्रत्य श्यती छे तो ये बविशकार दर्शावेचे बविशकार ना प्रत्यि़ उपण तमें अगाउशिखई गया छो तो सह वेधम पठिश्यती ते वेध वाचसे तवम वेधम पठिश्यसی तू वेध वाचिश अहम वेधम पठिश्यामी हूँ वेध वाचिश तु वेद वाचिश हुँ वेद वाचिश तो यह पन आ जे क्रियापदो आपपामा आवेला छे ए सामान्य बविश्यकाल अनपरस्मेपदना छे तो ए आज काणना जे क्रियापदो छे सामान्य बविश्यकालना ये बविश्रकाल ना क्रियापद उपर थी तमारे बिजा जी कई प्रत्ते हो छे ये तैयार करवाना छे जेम के सामन्य भविश्रकाल छे येनो परस्मेपदनो प्रत्य छे ये हूँ ये बूलू छू शयामी शայह श्यामह शशी शतह शती शतह शंती यह ना परस्मि पतना प्रत्योछे इवीदि तेला आत्मने पतना प्रत्योपन छे यह तमारे तैयार करवाना छे मित्रो एना पछी आगल बदी आपड़े तो यहां सह वेदम पठती तद सर्वनाम नो रूप छे मित्रो तद सर्वनाम सह एटले ते वेद वांचे छे अहां फरियापड जोई लिये के आपण वर्तमान काल छे तो सह वेदम पठती यहां पछी तव वेदम पठत तव एटले ते वे सर्वनाम नारूप छे तद सर्वनाम पुल्लिंग जे सह तव ते तम तव तान तेन ता ब्याम तईही तसमे ता ब्याम ते ब्याह आप cosine जे सर्वनामना रूपो छे तद सर्वनामना रूपो छे अनो अहीं प्रयोग करवामा आवेलो छे मित्रू एटले कि क्रियापद करता होई ए प्रमाने क्रियापद मुकवामा आवे छे ए दर्शाव माटे अहीं आपने जुदा जुदा वाक्यों अप्वाम आवेला छे जे पुंद्रा वर्तन छे पड़े वाक्यों तमारे समझवाना छे जीठी अगाउ तमारे बराबर याद रे अने तमी बराबर अने वाक्या ने समझी शको एटले कि आहें सह एटले ती तृजो पुरुस छे तो एटले तृजो पुरुस थे तो एटले त्व वेद वाक्यों चे छे तो तो वेदम पठत है एटला ते बे वेद वाँ चे छे तो इया पठत है शक्द छे ए वर्तमानकाल परस्माईपद अन्य पुरूष दिवचन रूप छे तो इया दिवचन छे क्याम कानका इया बेजन वाँ चे चे एवुर इया दर्शावम तो वेदम पठत है ते बे वेद व आचे छे तो यह तौँ छे एटला माटे यह क्रियापद पणेने अनुसार मुक्वामा आविलू छे इविज रिते अन्या ते वेदाम पठनती अन्या मित्रो वर्तमानकाल परस्माई पद अन्या पुरूष बहुवचन रूप छे ते ए तज सर्वनाम प्रथम विभक्ती अ आना बहुवचन छे ते एटले तेव बधा तो तेव बधा वेद वाचे छे तो तेव बधा एम कयू एटला माटे यह बहुवचन रूप मुक्वामा आविलू छे तो आरे ते आपने क्रियापद ने समझीशू क्रियापद छे ए कर्ताने अनुसार मुक्वामा आवे छे अपने समझवानू छे, साथी साथी क्रिया पदो छे, ये वर्तमान कारना क्रिया पदो छे, ये पण आपने समझवाना छे. एना पची छे मित्रो, अईया अपठत, जे आपड़ा गाउ जुई गया, ये बुद्धिकाल नुरूप जे आपड़े अस्तन बुद्धिकाल कहिये छे, तो सह वेदम अपठत, तेने वेद वाचो हतो, तो अईया पण सह छे, ये करता पद छे, तद सर्वनाम छे, इटला के ते वेद वाचो हतो, इला के त्री, अईया तेनी वाद थाये छे, एकज व्यक्तिनी वाद थाये छे, इटला माटे हन्य पुरोष, एक वच्चन रूप अईया क्रिया पद मुखवा मावेरू छे, अईया तव वेदम अपठतां, ते बे वेद, ते बनने ये वेद वाचो हतो, एना पचे, ते वेदम अपठन, ते उबधा वेद वाचो हतो, तो इया धी वाच्चन छे, इटला इया पण, जे क्रिया पद छे, तमें जूशो, तो क्रिया पद छे अनू, आपने अयस्तन भुद्का ना प्रत्य विवाद करिये, तो अम, व, म, स, तम, त, त, ताम, अन, स, अम, व, म, स, तम, त, अन, त, त, ताम, अन, तो एक्रिया पद छे, एया तव एटले ते वेदने वाचो हतो, ती एटले ते वो बधा वेदने वाचो हतो, एटले क्रिया पद छे, एना अनूसार, एना सर्वन नामना रुपो पण, मुक्वाम आवेला छे, एना तो सह वेदं पठिश्चती ते वेद वाज से, तो वेदं पठिश्चती ते वेद वाज से, तो वेदं पठिश्चतह ते बे वेद वाज से, अने ते वेदं पठिशंती ते वो बजा वेदने वाज से, तोहा रिते क्रिया पदों छे एक क्रिया पदों कई रिती मुक्वामा आविला छे तो जे रिती कर्ता पद मुक्वामा आविलों छे एक कर्ता पद प्रमाणे या क्रिया पद मुक्वामा आविला छे तो मित्रो हाँ पुंद्रा वर्तम थायू छे तो येने तमारे बराबर समझी लेवानू जे कालना प्रत्य हो छे वर्तमानकाल यस्तन भुतकालने सामाने पविश्काल तो ये सामन्य पविष्कालना बन्ने प्रकालना प्रत्यों पर तमार याद करवाना फरी हो तमने समझावे लो यस्तन भुद्कालने तो वाद थाई गई छे यहां पर परस्मिपद ना आत्मने पद ये ब्ये प्रकालना पदो होई छे तो ये बे प्रकार ना पदो छे बे प्रकार ना पदो मा जे प्रत्तेयो छे परस वर्तमान काल परस्माइपद एना प्रत्तेयो छे वर्तमान काल आत्माने पद एना प्रत्तेयो छे यस्तन भुद्काल छे ए परस्माइपद और आत्माने पद और आत्माने पद छे तो ये र क्रिया पदना रुपोचे एवे आगळा पने अभ्यास करेशू